नमस्कार दोस्तों, एक बहुत दुखद खबर सामने आई है रिसेंटली uttar pradesh के अंदर जो इफ्को का प्लांट है, that is Indian Farmers Fertilisers Cooperative Limited, वहां पर एक मेजर गैस लीकेज देखने को मिला है। बेसिकली हम बात कर रहे हैं यहां पर अमोनिया गैस की, जिसकी वजह से दो लोगों की ऑलरेडी मृत्यु हो चुकी है। आप यहां पर न्यूज देख सकते हो, two die after major gas leak at iffco plant in UP's Prayagraj, 15 hospitalise. तो हम इस पूरे वीडियो में जानेंगे कि ये पूरा इवेंट क्यों हुआ, किस तरह से हुआ, प्लस यहां पर इसका जो इंपैक्ट है ह्यूमन हेल्थ के ऊपर वो क्या होता है, इसका यूजेज क्या होता है अमोनिया का इंडस्ट्रियल यूज के अंदर, सब चीज को देखने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपने प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो ट्यूसडे रात की बात है कि अचानक से जो इफ्को का प्लांट है, फूलपुर यूनिट है बेसिकली prayagraj के अंदर, वहां पर ammonia gas leak का एक्सीडेंट देखने को मिला, जिसकी वजह से दो लोग यहां पर मृत्यु हो गई और 15 लोगों की एटलीस्ट हॉस्पिटलाइज किया गया है उनको। और ये जो पूरा प्लांट है, मैं आपको बता दूं कि prayagraj से करीब 54 किलोमीटर दूर है। जैसा कि आप यहां पर मैप में देख सकते हो, यह है आपका uttar pradesh का मैप और यहां पर आप देखेंगे यह है लखनऊ कैपिटल, यहां पर यह कानपुर है जहां से आप देख सकते हो गंगा रिवर बह रही है, और यह है आपका prayagraj, और राइट साइड में आप देख सकते हैं यह है आपका वाराणसी। तो दोनों के बीच में, मतलब कि prayagraj से करीब 54 किलोमीटर दूर यहां पर आपको ये जो इफ्को का प्लांट है वो देखने को मिलेगा। इस प्लांट पर बेसिकली क्या होता है, जो फर्टिलाइजर होता है, स्पेशली यूरिया हो गया, उसकी मैन्युफैक्चरिंग यहां पर की जाती है। तो बेसिकली क्या हुआ कि जो दो लोग की मृत्यु हुई है, एम्प्लॉइज हैं वो, उनका नाम है वीपी सिंह, अभिनंदन कुमार। तो बेसिकली क्या हुआ था कि ट्यूसडे रात को करीब 10:30 बजे जो दोनों पर्सन हैं जिनका नाम मैंने लिया, वो एक रूटीन चेकअप के लिए गए थे प्लांट के अंदर। रूटीन चेकअप देखने गए थे कि सब कुछ ठीक चल रहा है, नहीं चल रहा है, क्या मामला है। तो बेसिकली क्या होता है कि जैसे ही वो एक यूनिट के करीब जाते हैं तो वहां पर से एक अमोनिया जो गैस है वो लीक करना स्टार्ट कर देता है। तो बेसिकली जहां पर ये ammonia gas leak कर रहा था उसके काफी नजदीक थे ये, जिसकी वजह से उस पूरे एरिया में अचानक से जो अमोनिया गैस है विद इन फ्यू सेकेंड्स वो आपका भर गया और उसकी वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं उस पूरे यूनिट के अंदर करीब 100 वर्कर्स प्रेजेंट थे जब ये ammonia gas leakage हो रहा था। तो जैसे ही सभी वर्कर्स को पता चला कि ऐसा कुछ हुआ है, सभी लोग यहां पर भागने लग गए। लेकिन कुछ वर्कर्स क्या हुए कि अनकॉन्शियस हो गए, वो भागने में असफल रहे, जिसकी वजह से मैंने आपको बताया 2 दर्जन से भी ज्यादा वर्कर्स जो हैं वो उनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ गया। अब लेटर आगे चलकर यहां पर जो टेक्निकल टीम है उन्होंने प्रॉपर इक्विपमेंट्स पहनकर ये जो पूरा लीकेज है उसको संभाला और आगे चलकर जो एनडीआरएफ की टीम है, that is National Disaster Response Force की टीम है, वो इस पर्टिकुलर स्टॉप स्पॉट पर आई और चीजों को कंट्रोल किया। अब बेसिकली यहां पर एक क्वेश्चन खड़ा होता है कि ये लीकेज हुआ क्यों। तो देखिए अभी के लिए यहां पर बताया गया है कि इन्वेस्टिगेशन के लिए प्रॉपर टीम बनाई गई है, सेटअप किया गया है, देखना होगा कि क्यों हुआ। लेकिन इनिशियल इन्वेस्टिगेशन के तौर पर यही बताया गया है अभी के लिए कि टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ये जो ammonia gas leakage का एक्सीडेंट है वो हमें देखने को मिला है। और वो जो पूरा एरिया है जहां पर ये गैस लीकेज हुआ था उसको अभी के लिए शट कर दिया गया है ताकि इन्वेस्टिगेशन किया जा सके और वहां पर रिपेयर वर्क वापस से किया जा सके। अब हम आते हैं दोस्तों कि यहां पर ये जो अमोनिया है उसका इंडस्ट्रियल यूज क्या होता है। तो देखिएगा, जब हम अमोनिया की बात करते हैं, सिर्फ जब मैं कहता हूं सिर्फ अमोनिया, तो इसका अर्थ होता है एन एच थ्री। तो बेसिकली आप इसको कहते हो three atoms of hydrogen and one atom of nitrogen. तो ये आपका केमिकल फॉर्मूला है अमोनिया का। और इस अमोनिया से क्या होता है कि अमोनियम नाइट्रेट बनाया जाता है, N H four N O three. Ammonia से क्या बना, ये बन गया आपका अमोनियम नाइट्रेट। और अमोनियम नाइट्रेट से बनता है आपका फर्टिलाइजर। जो हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइजर होते हैं जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा ज्यादा होती है, इसको कहा जाता है यूरिया। नॉर्थ इंडिया में काफी ज्यादा फेमस है क्योंकि ज्यादातर फार्मर्स के द्वारा यूरिया इस्तेमाल किया जाता है। और आपको पता होगा कि इसमें फॉर्मूला होता है कि एन पी के वाला, तो जो नाइट्रोजन वाला है उसकी मात्रा काफी डाली जाती है और ये आपका सस्ता भी पड़ता है क्योंकि सरकार के द्वारा सब्सिडी भी बहुत ज्यादा मात्रा में दिया जाता है। इसकी वजह से आपने पंजाब और कई जगह रीजन्स में जो नाइट्रोजन की मात्रा है वो ज्यादातर देखने को मिला होगा सॉइल टेस्टिंग के समय। तो बेसिकली क्या होता है कि इसी से आपका फर्टिलाइजर बनता है। और यहां पर क्या होता है कि इंडस्ट्रियल यूज में जब फर्टिलाइजर बनाया जाता है तो इसको लिक्विड फॉर्म में यूज किया जाता है, इसको लिक्विड फॉर्म में स्टोर किया जाता है हाई प्रेशर के अंदर। लेकिन इसको गैस फॉर्म में भी स्टोर किया जाता है लो टेम्परेचर में, लो टेम्परेचर में गैसियस फॉर्म में भी इसको स्टोर किया जाता है। और यही सेम चीज जो इफ्को का प्लांट है फूलपुर में, इसी प्रकार से गैसियस फॉर्म में किया गया था। तो इसमें यही बताया गया क्योंकि ये गैसियस फॉर्म में था आपका, इसकी वजह से यहां पर दम घुटने की वजह से लोगों की मृत्यु हो जाती है। मैं आपको इसके बारे में भी आगे बताऊंगा बेसिकली अगर आप इनहेल करते हो तो क्या होता है, लेकिन इसका डायरेक्टली असर क्या होता है human body पे। तो इवन बताया जाता है कि इसमें अगर छोटी सी मात्रा भी, मॉडरेट मात्रा भी अगर हमसे कॉन्टैक्ट में आती है अमोनिया की, इसकी वजह से हमें इरिटेशन देखने को मिलता है। आईज हो गया, स्किन हो गया, नोज हो गया, थ्रॉट हो गया, हर जगह हमें इरिटेशन देखने को मिलेगी। क्योंकि क्या होता है कि जैसे ही अमोनिया हमारे स्किन के कांटेक्ट में आता है या फिर नोज के कांटेक्ट, किसी भी चीज के कांटेक्ट में आता है, तो जो मॉइस्चर प्रेजेंट है हमारे स्किन में, आईज में, ओरल कैविटी में, उसके साथ रिएक्ट करने लगता है और ये बन जाता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। हमो, अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या करता है कि जो हमारा सेल मेम्ब्रेन के लिपिड्स हैं उसको डिसरप्ट करना स्टार्ट कर देगा। देखिए आपने आई थिंक स्कूल टाइम में ये तो पढ़ा ही होगा कि ये आपका सेल का स्ट्रक्चर होता है और जो आउटर पार्ट आप यहां पर देख रहे हो, जो आउटर वाला है, इसको कहते हैं सेल मेम्ब्रेन, और सेल मेम्ब्रेन इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहा जाता है। I am sure आपको याद होगा। तो नीचे का आप डायग्राम देख सकते हो, ये आपका सेल मेम्ब्रेन जो आउटर लेयर होता है सेल का, बहुत ही थिन होता है, ये डबल लेयर्ड में होता है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें ये जो प्रोटीन हो गया, कई चीजों से मिलकर बना होता है, इसी को कहते हैं सेल मेम्ब्रेन लिपिड्स। तो क्या होता है कि ये जो आपका अमोनियम हाइड्रोक्साइड है वो इस सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है और जैसे जैसे ये डिस्ट्रॉय होगा तो आपका जो सेल है वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाएगा। और एक बार आपका सेल का जो प्रोटीन है वो ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो गया, उसकी वजह से जलन महसूस होने लगती है, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होने लगता है, जिसकी वजह से इंसान उसको सहन नहीं कर पाता। तो ये एक मामला होता है कि जैसे ये कॉन्टैक्ट में आएगा ये हमारे human body पर इंपैक्ट करता है। लेकिन सपोज मैं कहता हूं कि अगर आपने जो गैस है उसको इनहेल कर दिया, मतलब गैस को ले लिया, जिस तरह से जो prayagraj है phulpur का यूनिट, वहां पर एम्प्लॉयज के साथ हुआ होगा यही सेम चीज, तो उस केस में क्या होता है कि डायरेक्टली हमारे लंग्स में चला जाता है। तो रैदर देन इनहेलिंग ऑक्सीजन आप अमोनिया को इनहेल कर रहे हो, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाती है और अंदर जलन महसूस होने लगता है। और जो कॉज ऑफ डेथ है वो बेसिकली सफोकेशन की वजह से ही होता है और कहीं ना कहीं ये जो गैस लीकेज हुआ है उसका भी यही कारण हुआ होगा मृत्यु का। अब यहां पर क्वेश्चन है कि अमोनिया कहां कहां पर फाउंड किया जाता है। देखिए ये हर जगह आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली क्या होता है कि ये काफी ज्यादा हाईली सॉल्यूबल होता है वाटर में, तो इसकी वजह से सॉइल हो गया, एयर हो गया, वाटर हो गया, हर जगह ये आपको प्रेजेंट देखने को मिलेगा। इवन हमारे बॉडी के अंदर भी अमोनिया फाइंड आउट किया जाता है और ये अमोनिया रिलीज होता है, सिक्रीट होता है फ्रॉम किडनी। तो ध्यान रखना है आपको exam में कि एक तो ये हाईली सॉल्यूबल है, आपके exam में आ सकता है नॉट सॉल्यूबल इन वाटर, तो वो गलत हो जाएगा। और ये हमारे बॉडी में कहां से सिक्रीट होता है, किडनी से आता है। ये क्यों आता है? ताकि जो एक्सेस एसिड है हमारे बॉडी के अंदर उसको न्यूट्रलाइज कर सके, तो इस तरह से ये वर्क करता है। लेकिन जो एनवायरनमेंट में ये पाया जाता है, जैसे सॉइल है, वाटर है, एयर है, तो वो बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड फॉर्म में होता है, जिसकी वजह से हमें ये असर नहीं करता। लेकिन अगर इसकी मात्रा ज्यादा हो जाएगी, जैसे कि मैं आपसे कह रहा था पंजाब के अंदर आप ले लीजिए, जहां पर भी आप देखोगे फार्मर्स के द्वारा बहुत बड़ी मात्रा में यूरिया का इस्तेमाल किया जाता है, तो वहां पर आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी। तो ये मेन दिक्कत होती है दोस्तों। जहां तक यूजेस की बात है अमोनिया के, तो ध्यान रखिएगा मैंने आपको बताया कि सबसे बड़ा जो आपका यूजेज है वो आपका फर्टिलाइजर के मैन्युफैक्चरिंग में किया जाता है, क्योंकि फर्टिलाइजर के मैन्युफैक्चरिंग में अमोनिया सबसे ज्यादा क्रिटिकल है, इसके बिना आप फर्टिलाइजर नहीं बना सकते। And let me tell you कि 80% अमोनिया का जो, जो भी अमोनिया हम बनाते हैं पूरे विश्व में, उसमें से 80% यूज जो है वो आपका फर्टिलाइजर में ही किया जाता है, और बाकी 20% वगैरह जितना भी है वो फॉर्मेल्डिहाइड हो गया, कई बाकी चीजों में यूज कर दिया जाता है। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग जो मेजर गैस लीक हुआ है iffco plant के अंदर, इसके बारे में तो मैंने आपको बताया, प्लस अमोनिया से रिलेटेड सभी कुछ मैंने आपको बता दिया आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से। आई डोंट थिंक कि अब आपको कोई डाउट होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं इफ्को के बारे में ही, क्योंकि हमने अभी इफ्को की बात कही है, Indian farmers fertiliser cooperative limited. तो तीन स्टेटमेंट है इससे रिलेटेड, क्या आप मुझे बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से ले सकते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन के साथ भी आप देख सकते हो टेलीग्राम में। प्लस यहां पर मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप वहां पर जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.